सर्वप्रथम आप सभी का हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। मोह और सत्य का ज्ञान। एक ऋषि थे, नाम था बलाधी। तरुण अवस्था में ही उनका इकलौता पुत्र की मृत्यु हो गई। इस घटना से वे अत्यंत विचलित हो उठे। उन्होंने देवराज इंद्र की उपासना कर उनसे एक अमर पुत्र प्राप्त करने का निश्चय किया। इस संकल्प के साथ उन्होंने अपनी तपस्या आरंभ की और तप शक्ति से देवराज को प्रसन्न कर लिया। इंद्रदेव प्रकट हुए और उन्होंने ऋषि बलाधि को वर मांगने का कहा। बलाधि बोले, देव मुझे एक ऐसा पुत्र दें जिसकी कभी मृत्यु न हो। देवराज इंद्र ने कहा, ऋषिवर, मनुष्य देह का अमर हो पाना संभव नहीं है, कोई अन्य वर मांगिए। कुछ सोचकर ऋषि ने कहा, तो फिर मुझे ऐसा पुत्र दीजिए जो तब तक जीवित रहे जब तक यह सामने खड़ा पर्वत अचल खड़ा है। इंद्र ने ऋषि को तथास्तु कहा और चले गए। कालांतर में ऋषि को पुत्र की प्राप्ति हुई। उसका नाम उन्होंने मेधावी रखा। मेधावी को बाल्यावस्था से यह अहंकार हो गया कि उसे कोई मार नहीं सकता। फलस्वरूप उसका व्यवहार अत्यंत उद्दंड हो गया। उसके व्यवहार से अनेक लोग त्रस्त होकर बलाधि ऋषि के पास पहुँचे। ऋषि ने प्रेम से पुत्र को समझाया, पुत्र, अहंकार ही मनुष्य के पतन और सर्वनाश का कारण है। हमें कभी देव कृपा का अहंकार नहीं करना चाहिए। मेधावी को पिता का समझाना श्रेष्ठ न लगा और वह उन्हें अपशब्द कहकर वहाँ से निकल पड़ा। मार्ग में उसकी भेंट ऋषि धनुषाक्ष से हुई। जब उसने उनके साथ भी उद्दंडता बरती तो ऋषि धनुषाक्ष ने उसे तत्काल मृत्यु का शाप दिया। मेधावी को मिले वर के कारण वह जीवित ही खड़ा रहा। ऋषि को बड़ा आश्चर्य हुआ कि उनका वचन व्यर्थ कैसे गया। उन्होंने ध्यान लगाकर सत्य का पता लगाया और मेधावी को मिले वरदान का बोध होते ही उन्होंने हाथी का रूप धारण कर अपने प्रहारों से पहाड़ को ध्वस्त कर डाला। पहाड़ गिरते ही मेधावी की मृत्यु हो गई। ऋषि बलाधि यह समाचार मिलने पर बोले, अमर पुत्र प्राप्त करने की अपेक्षा सदाचारी पुत्र होता तो मुझे ज्यादा संतोष मिला होता। उन्हें सत्य का ज्ञान हुआ। मनुष्य को कभी भी अहंकार नहीं करना चाहिए। अहंकार मनुष्य को हमेशा गर्त की ओर धकेलता है। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। जय हिंद, जय भारत।